और सबसे आधा हास्यास्पद वो लोग होते हैं जिन्दगी की किताब का चुटकुला वो होते हैं जो कहते हैं हमने शरीर को जीत लिया है वो इसी मूँ से इसी जबान और इसी होट का इस्तिमाल करके कह रहे हैं हमने जिस्म को जीत लिया है उन्हें मैं कहता हूँ जिंदगी की किताब का चुटकुला हमने जिस्म को जीत लिया है प्रकृति को तो परमात्मा भी नहीं जीत पाता बेटा तुमने कभी देखा है कि परमात्मा प्रकृति के नियमों के साथ छिबखानी करे कोई बहुत बड़ा भक्तो और उसके ओपर पत्थर गिर रहा हो तो क्या पत्थर के लिए गुरुतवा करेशन के नियम बदल जाएंगे यह नहीं है तो भक्त आदमी है तो परमात्मा प्रकृति के साथ शिर्खा नहीं कर दे कि इसके लिए 9.8 मीटर सेकेंड स्कोईर नहीं होगा इस पे हौले हौले गिरे पत्थर ताकि इसे चोट कम लगे भक्त आदमी है भाई ऐसा होगा प्रकृति के नियमों के सामने तो परमात्मा भी निरुत्तर है कह सकते हो कि हारा हुआ है उसकी चुनी हुई हार है पर उनहीं क्या खानी करता परमात्मा नहीं जीत सकता प्रकृति से तुम क्या खा के जीत होगे शरीर नहीं प्रकृति तुम जीत लोगे फिर जलने तो जो चल रहा है शरीर में भीतर तुम तुम रहो सच्चे रहो आनंदित रहो आनंद से रुकना आनंद में करन, आनंद जीन और आनंद में ही मरना